हेलो दोस्तों स्वागत हपका मेरे चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपना राशन कार्ड का कब तक करवा सकते हैं देखे दोस्तों अभी हो क्या रहा है कि राशन डिलर के पास बहुत लंबा लंबा भीड लग रहा है और और एक चीज क्या हो मतलब दिक्कत आ रही है जिस कारण सरकार ने डेट बढ़ाती है कि पहले 30 सेप्टेमबर था अभी डेट बढ़ी आ है और आपको लास्ट में बताऊंगा कि कब तक लास्टेट है देखे दोस्तों बायमेट्रिक कैसे होगा आपका कैसे होगा इसके बारे में बता दूत थो आपका GYC है जो सत्यापः नहीं हो पाए कि आपका जो वेसमतलब कोई गरवड़ी राशन कार्ड में कोई गरवड़ी नहीं चल रहा है खोता है कि हैना दोस्तों देखिए कि परिवार में어 6 लोग है चार लोग बाहार है रहे हैं पतला अपने प्पने स्टेट से बाहार मिलके बाकी लोग का भी राशन उठा रहे हैं तो इसी गरबड़ी को रोकने के लिए सरकार क्या कर रहे है कि KYC करवा रहे है ताकि ये मतलब गरबड़ी जो है न वो रुख पाए और बहुत लोग क्या हो रहा है कि दोस्तों राशन उठाए नहीं रहे हैं कोई 6 मेना कोई साल बर से राशन उठाने रहे हैं और डिलर के पास क्या राशन जमा हो रहा है डिलर क्या हो रहा है कि बाहर में बेच दे रहा है राशन को तो ये सब गरबड़ी रोकने के लिए सरकार ने KYC स्टार्ट किया है ताकि गरबड़ी रुके और सरकार का पैसा बचे और दिखे आप को मैं बता देता हूँ और ष्थे दोस्तों यह में बड़स्त के पास में फोटो ही खिछ के लाया हूं हLU है जिए ढिलतों दोस्तों कि यहां पर अनिया दोस्तों कि फ्रिस शिपा यह है दिखे आपको पढ़के बताता हूं देखिंग करे में ये नोटिस है संबंदित लाभूकों को इक किती थी फिस्तारित कर दी गई है मतब बढ़ा दी गई है देखे दोस्तो क्या है संबंद सभी लाभूक अपना आधार प्रमानी करन 30 दिसंबर 2024 तक कर सकते हैं देखे दोस्तो आप लोग पूछ रहते हैं कि कब तक लास्ट एट ह यहां पर है यह देखे दोस्तों 30 दिसंबर 2024 तक आप आपना के वाइसी करवा सकते हैं राजन डीलर के पास जाके ठीके दोस्तों और देखे दोस्तों यहां क्या गरबड़ी हो रहा था यह देखे नीचे बढ़िए संबंदित यह पोस मसीन का सर्वर सिथिल होने के कारण हो जा रहा है जिस कारण दिक्कत हो रहा है तो अभी देखे दोस्तों 30 दिसंबर तक आप अपना के वाइसी करवा सकते हैं इसके लिए हर बढ़ाईयं मत आराम से आप के वाइसी करवा सकते हैं और अगर इस विशे पर कोई आपको डाउट है तो प्लीज कमेंट किजे मैं के सवालों का जवाब दूंगा दोस्तों आगले वीडियों फिर मिलते हैं दोस्तों और वीडियों चलागे तो प्लीज एक लाइक कर दीजे धर्नेवाद